हमारे देश में जल्दी ही नेजल वैक्सिन और दुनिया की पहली डी एने वैक्सिन भी शुरू होगी साथियों कोरोना के खिलाब भारत की लड़ाई सुरू से ही बैज्यानिक सिद्धान्तों बैज्यानिक परामर्ष और बैज्यानिक पद्धती पर आधारित रही है पिछले ग्यारा महिने से देश में वैक्सिनेशन अभ्यान चल रहा है देश वासी इसके लाब भी महसूस कर रहे हैं उनकी रोजमरा की जिन्दगी सामान्य हो रही है आर्थिक गतिविधियों भी दुनिया के कई देशों की तुलना में उत्साहजनक रही हैं लेकिन सात्यों हम सभी जानते हैं कि कोरोना अभी गया नहीं है ऐसे में सतर्कता बहुत जरूरी है देश को सुरक्षित रखने के लिए देश वासियों को सुरक्षित रखने के लिए हमने निरंतर काम किया है जब वैक्सिनेशन शुरू हुआ तो उसमें भी बैग्यानिक सुझाओं के आधार पर ही इताय किया गया कि पहली डोज किसे देना शुरू किया जाएं पहली और दूसरी डोज में कितना अंतराल हो स्वस्त लोगों को कब वैक्सिन लगे जिने कोरोना हो चुका है उन्हें कब वैक्सिन लगे और जो को मर्बिलिटी किसे ग्रस्त हैं उन्हें कब वैक्सिन लगे ऐसे निर्णय लगातार किये गए और ये परिस्तितियों को संभालने में काफी मददगार भी साबिद हुए हैं भारत ने अपनी स्थिती परिस्तिति के अनुसार भारत के वैग्यानिकों के सुझाव पर ही अपने निर्णय लिये हैं वर्तमान में ओमिक्रोन की चर्चा जोरो पर चल रही हैं विश्व में इसके अनुभव भी अलग-अलग है अनुनमान भी अलग-अलग है भारत के वैज्ञानिक भी इस पर पूरी बारीकी से नजर रखे हुए हैं इस पर काम कर रहे हैं हमारे वैक्सिनेशन को आज जब ग्यारा महिने पूरे हो चुके हैं तो सारी चीजों का वैज्ञानिकों ने जो अध्यान किया है और विश्व भर के अनुभवों को देखते हुए आज कुछ निनन लिये गए हैं आज अटल जी का जन्मदिन भी हैं क्रिस्पस का तेओहार भी हैं तो मुझे लगां कि इस निरने को आप सब के साथ साजा करना चाहिए